हेलो फ्रेंज वेलकम टो शिवाल लर्णिंग फॉर प्टेट तो वेबसाइट www.shivalearning.in इस फ्रेंज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ फैक्ट्स वाली बातें जो कि अभी बजट में पास हुआ था लास्ट हेलो फ्रेंज वेलकम टो शिवाल लर्णिंग फॉर मोर अपड़ेट्स वेबसाइट www.shivalearning.in इस फ्रेंज इस वीडियो में आपको रिसेंडली जो बजट पास हुआ है उसका हेल्थ सेक्टर में जितना उन्होंने इन्वेस्ट करा है और हेल्थ सेक्टर के अंडर एम्स और गौर्वर्मेंट मेडिकल कॉलिजिस के बनाने में और सीट इंग्रीज करने में कितना केट हुआ है वह आपको बताने वाला हूं तो चलिए गए शुरू करते हैं और शुरू करन से पहले मेरी आफसे रिक्वेश्ट अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेगुल अपडेट के लिए हमारा चैनल शिवा लंडिंग जरो सब्सक्राब करें और साथी बेल आइकन फिस्कल तो जो एम्स के लिए जो बजट था वो एलोकेशन अभी बढ़ा के 359.65 करोड कर दिया गया है जो अपकी पहले 3,18 करोड था और इसके बाद हम सीधे जाते हैं गवर्मेंट मेडिकल कॉलेजिस के बारे में उसमें उन्होंने क्या लिखा हुआ है तो उसका पहरा यह है इट ऐलोकेटेट रुपीस 1361 करोड फौर स्ट्रेंजन गौवर्मेंट मेडीकल कॉलेजिस अंडर ग्रडग्याजजीट सीडस और सैटर गौवर्मेंट हल्स इंस्टिएशन तो 1361 करोड ग अचा जोर सैंटर गौवर्मेंट हल्स तो गाई तेरह सो 61 करोड जो एक्सिस्टिंग को उनको स्ट्रेंथनिंग करने के लिए होगा और तूथाउसन करोड नए मेडिकल को लिजिस बनाने के लिए होगा तो यह एक अच्छा बजट इसका बोल सकते हैं पूरी लिंक पूरे आर्टिकल की निचे डिसक्शन आप पू मैंने आपको बता दिया तो काफी अच्छा बजट इस बार सभी वर्क के लोगों को पसंद आया है पूरी बजट की डिटेल्स के लिए नीचे वाले लिंक पर यह आप क्लिक करें दूसर लिंक में दूंगा तो आप पूरा उसम पढ़ सकते हैं तो गाईस ऐसी रेगूल अ सब्सक्राइब करें मिलते नई वीडियो में ऐसी नई जनकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार